C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग दो का चौथा पाठ।
Krishn Chadr. सफ़ा नंबर उनतीस। तारुफ़ अफसाना निगार। Krishn Chadr. पैदाइश 1914, इंतकाल 1977। Krishn Chadr वज़ीराबाद ज़िला गुजरांवाला पंजाब में पैदा हुए। उनकी इब्तिदाई तालीम पुंछ जम्मू कश्मीर में हुई। सन 1930 के बाद आला तालीम के लिए लाहौर आ गए। फोरमैन क्रिश्चियन कॉलेज में दाखिला ले लिया। सन 1934 में पंजाब यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी में एमए किया। उसी ज़माने में Krishn Chadr को ऑल इंडिया रेडियो लाहौर में मुलाज़मत मिल गई। इस सिलसिले में उन्होंने कुछ वक्त दिल्ली और लखनऊ में भी गुजारा। उसके बाद उनका ताल्लुक़ फ़िल्मी दुनिया से हो गया और वो अपने आखिरी वक्त तक मुंबई में रहे। मुंबई ही में उनका इंतकाल हुआ। प्रेमचंद्र के बाद जिन अफसाना निगारों ने उर्दू अफसाने को नई बुलंदियों तक पहुँचाया, उनमें बेदी, मंटो, इस्मत चुग़ताई और Krishn Chadr मुमताज़ हैं। तरक्की पसंद तहरीक से उनका गहरा ताल्लुक़ था। इस ताल्लुक़ का असर उनकी कहानियों और नावलों में बहुत नुमायाँ है। Krishn Chadr ने नावल, अफसाने, ड्रामे, रपोर्ताज और मज़ामीन लिखे हैं, लेकिन उनकी बुनियादी हैसियत अफसाना निगार की है। उनके अफसानवी मजमुओं में कश्मीर की कहानियाँ, तिलस्मी ख़याल, ज़िंदगी के मोड़ पर, अन्नदाता, महालक्ष्मी का पुल, पेशावर एक्सप्रेस और नावलों में शिकस्त, जब खेत जागे, बावन पत्ते और आसमान रोशन है काबिल ज़िक्र हैं। उनकी तहरीरों की मकबूलियत का अहम सबब उनकी रूमानियत और उनका खूबसूरत अंदाज़ बयान है। Krishn Chadr ने बच्चों के लिए चिड़ियों की अलिफ लैला और उल्टा दरख्त लिखा है। उनकी तंज़िया तहरीरों में एक गधे की सरगुज़िश्त को काफ़ी मकबूलियत हासिल हुई।
सफ़ा नंबर तीस। अफसाना। Afsna Do Furlong Lambi Sadak.
और अब सुनिए अफसाना निगार Krishn Chadr का Afsna Do Furlong Lambi Sadak. कचहरियों से लेकर कॉलेज तक बस यही कोई दो फरलांग लंबी सड़क होगी। हर रोज मुझे इसी सड़क पर से गुजरना होता है, कभी पैदल, कभी साइकिल पर। सड़क के दो रोया शीशम के सूखे सूखे उदास से दरख्त खड़े हैं। इनमें ना हुस्न है, ना छांव। सख्त खुरदरे तने और टहनियों पर गिद्धों के झुंड। सड़क साफ, सीधी और सख्त है। मुतवातिर नौ साल से मैं इस पर चल रहा हूँ। न इसमें कभी कोई गड्ढा देखा है, न शिकाफ। सख्त पत्थरों को कूट कूट कर यह सड़क तैयार की गई है और अब इस पर कोल तार भी बिछी है, जिसकी अजीब सी बू गर्मियों में तबीयत को परेशान कर देती है।
सफ़ा नंबर इकतीस।
सड़कें तो मैंने बहुत देखी भाली हैं, लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी सड़कें, बुरादे से ढपी हुई सड़कें, सड़कें जिन पर सुर्ख बजरी बिछी हुई थी, सड़कें जिनके गिर्द सरो शमशाद के दरख्त खड़े थे, सड़कें, मगर नाम गिनाने से क्या फायदा। इस तरह तो अनगिनत सड़कें देखी होंगी, लेकिन जितनी अच्छी तरह मैं इस सड़क को जानता हूँ, किसी अपने गहरे दोस्त को भी इतनी अच्छी तरह नहीं जानता। मुतवातिर नौ साल से इसे जानता हूँ और हर सुबह अपने घर से, जो कचहरियों से करीब ही है, उठकर दफ्तर जाता हूँ, जो लॉ कॉलेज के पास वाक़े है। बस यही दो फरलांग की सड़क, हर सुबह और हर शाम, कचहरियों से लेकर लॉ कॉलेज के आखिरी दरवाजे तक, कभी साइकिल पर, कभी पैदल। इसका रंग कभी नहीं बदलता, इसकी हियत में तब्दीली नहीं आती, इसकी सूरत में रूखापन बदस्तूर मौजूद है। जैसे कह रही हो, मुझे किसी की क्या परवाह। और यह है भी सच, इसे किसी की परवाह क्यों हो? सैकड़ों हजारों इंसान, घोड़े गाड़ियाँ, मोटरें इस पर से हर रोज गुजर जाती हैं और पीछे कोई निशान बाकी नहीं रहता।
इसकी हल्की नीली और सांवली सतह है, उसी तरह सख्त और संगलाख है जैसे पहले रोज थी, जब एक यूरेशियन ठेकेदार ने इसे बनाया था। ये क्या सोचती है या शायद ये सोचती ही नहीं। मेरे सामने ही इन नौ सालों में इसने क्या वाकयात हाथ से देखे। हर रोज हर लम्हा क्या नए तमाशे नहीं देखती। लेकिन किसी ने इसे मुस्कुराते नहीं देखा, न रोते ही। इसकी पथरीली छाती में कभी एक दर्ज भी पैदा नहीं हुई। हाय बाबू, अंधे मोहताज गरीब फकीर पर तरस खाओ बाबू। अरे बाबा, ए बाबा, ए बाबू, खुदा के लिए एक पैसा देते जाओ, ए बाबा।
अरे बाबा, अरे कोई भगवान का प्यारा नहीं साहब जी, मेरे नन्हे नन्हे बच्चे बिलख रहे साहब जी। अरे कोई तो तरस खाओ इन यतीमों पर। अरे साहब जी, अल्लाह के नाम पे कुछ देते जाओ साहब जी।
बीसियों गदागर इसी सड़क के किनारे बैठे रहते हैं। कोई अंधा है तो कोई लुंजा। किसी की टांग पर एक खतरनाक जख्म है तो कोई गरीब औरत दो तीन छोटे छोटे बच्चे गोद में लिए हसरत भरी निगाहों से राहगीरों की तरफ़ देखती जाती है। कोई पैसा दे देता है, कोई तेवरी चढ़ाए गुजर जाता है, कोई गालियाँ दे रहा है। हरामजादे मुस्टंडे काम नहीं करते, भीख मांगते हैं। काम, बेकारी, भीख। दो लड़के साइकिल पर सवार हँसते हुए जा रहे हैं। एक बूढ़ा अमीर आदमी अपनी शानदार फिटन में बैठा सड़क पर बैठी हुई भिखारन की तरफ़ देख रहा है और अपनी उंगलियों से मूछों को ताव दे रहा है। एक सुस्त मुजमहल कुत्ता फिटन के पहियों तले आ गया है।
सफ़ा नंबर बत्तीस।
उसकी पसली की हड्डियाँ टूट गई हैं। लहू बह रहा है। उसकी आँखों की अफसुर्दगी, बेचारगी, उसकी हल्की हल्की दर्दनाक टियाऊं टियाऊं किसी को अपनी तरफ़ मुतवज्जो नहीं कर सकती। बूढ़ा।
पुस्तक के बारे में। गुलजार उर्दू भाग दो दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्य पुस्तक है, जो ध्वनि पुस्तक के रूप में प्रस्तुत की गई है। इसमें कुल बारह पाठ हैं और पृष्ठों की कुल संख्या निन्यानवे है। प्रत्येक पाठ के साथ लेखक का परिचय भी दिया गया है। साथ ही मश्क यानी अभ्यास भी दिया गया है।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू। मी अब गदीलों पर झुका हुआ उस औरत की तरफ़ देख रहा है, जो एक खुशनुमा स्याह रंग की साड़ी जेबतन किए अपने नौकर के साथ मुस्कुराती हुई बातें करती जा रही है। उसकी स्याह साड़ी का नुकरई हाशिया बूढ़े की हरीस आँखों में चाँद की किरण की तरह चमक रहा है। फिर कभी सड़क सुनसान होती है। सिर्फ़ एक जगह शीशम के दरख्त की छदरी छांव में एक टांगे वाला घोड़े को सुस्ता रहा है। गिद्ध धूप में टहनियों पर बैठे ऊँग रहे हैं। पुलिस का सिपाही आता है। एक ज़ोर की सीटी। ओ तांगे वाले, यहाँ खड़ा क्या कर रहा है? क्या नाम है तेरा? कर दूँ चालान? <laughs> हुजूर हुजूर। हुजूर का बच्चा, चल थाने। हुजूर, ये ये ले लीजिए। हम्म ये थोड़ा है। अच्छा जा, तुझे माफ़ किया। चल भाग यहाँ से। तांगे वाला तांगे को सरपट दौड़ाए जा रहा है। रास्ते में एक गोरा आ रहा है। सर पर टेढ़ी टोपी, हाथ में बैत की छड़ी, रुखसारों पर पसीना, लबों पर किसी डांस का सुर। ए, खड़ा कर दो कंटोनमेंट। आठ आने साहब। वेल छह आने। नहीं साहब। ए, क्या बकता है तुम? तांगे वाले को मारते मारते बैत की छड़ी टूट जाती है। फिर तांगे वाले का चमड़े का हंटर काम आता है। लोग इकट्ठे हो रहे हैं। पुलिस का सिपाही भी पहुँच गया है। हरामजादे, साहब बहादुर से माफ़ी मांग। तांगे वाला अपनी मैली पगड़ी के गोशे से आँसू पोंछ रहा है। लोग मुंतशिर हो जाते हैं।
सफ़ा नंबर तैंतीस।
अब सड़क फिर सुनसान है। शाम के धुंधलके में बिजली के कुमकुमे रोशन हो गए। मैंने देखा कि कचहरियों के करीब चंद मजदूर बाल बिखरे, मैले लिबास पहने हुए बातें कर रहे हैं।
भैया भर्ती हो गया? हाँ। तनख्वाह तो अच्छी मिलती होगी। हाँ। बूढ़ों के लिए कमाल आएगा। पहली बीवी तो एक ही फटी साड़ी में रहती थी। अरे भैया, सुना है जंग शुरू होने वाली है। हैं? कब शुरू होगी? कब? इसका तो पता नहीं, मगर हम गरीब ही तो मारे जाएँगे। हाँ, कौन जाने गरीब मारे जाएँगे कि अमीर। अच्छा, नन्हा कैसा है? बुखार नहीं टलता, क्या करें? इधर जेब में पैसे नहीं हैं, उधर हकीम से दवा। अरे तो भर्ती हो जाओ। हाँ, सोच रहे हैं। अच्छा भैया, राम राम। राम राम, राम राम भैया। फटी हुई धोतियाँ, नंगे पाँव, थके हुए कदम। ये कैसे लोग हैं? ये ना तो आज़ादी चाहते हैं, ना हुर्रियत। ये कैसी अजीब बातें हैं। पेट, भूख, बीमारी, पैसे, कुमकुमों की जर्द जर्द रोशनी अब सड़क पर पड़ रही है। दो औरतें, एक बूढ़ी, एक जवान, उपलों के टोकरे उठाए खच्चरों की तरह हाँफती हुई गुजर रही हैं। जवान औरत की चाल तेज है।
अरे बेटी जरा ठहरो।
बूढ़ी औरत के चेहरे पर बेशुमार झुर्रियाँ हैं। उसकी चाल मध्यम है। उसके लहजे में बेकसी है।
अरे बेटी जरा ठहर तो, मैं थक गई हूँ। मेरे अल्लाह। अम्मा अभी घर जाकर रोटी पकानी है, तू तो बावली हुई है। हाँ। अच्छा बेटी, अच्छा।
सफ़ा नंबर चौंतीस।
बूढ़ी औरत जवान औरत के पीछे भागती हुई जा रही है। बोझ के मारे उसकी टांगें कांप रही हैं। उसके पांव डगमगा रहे हैं।
वो सदियों से इसी सड़क पर चल रही है, उपलों का बोझ उठाए हुए। कोई उसका बोझ हल्का नहीं करता, कोई उसे एक लम्हा सुस्ताने नहीं देता। वो भागी हुई जा रही है, उसकी टांगें कांप रही हैं, उसके पांव डगमगा रहे हैं, उसकी झुर्रियों में गम है और भूख और फिक्र और गुलामी और सदियों की गुलामी। तीन चार नौखेज लड़कियां भड़कीली साड़ियां पहने बाहों में बाहें डाले हुए जा रही हैं।
बहन, आज शिमला पहाड़ी की सैर करें? अरे, मैं तो कहती हूँ आज लॉरेंस गार्डन चलते हैं। हम्म, अनारकली बाग कैसा रहेगा? Regal? Oh shut up you fool.
आज सड़क पर सुर्ख हलवान बिछा है। आर पार झंडियां लगी हुई हैं। जा बजा पुलिस के सिपाही खड़े हैं। किसी बड़े आदमी की आमद है। जभी तो स्कूलों के छोटे-छोटे लड़के नीली पगड़ियां बांधे सड़क पर दो रोया कतारों में खड़े हैं। उनके हाथों में छोटी-छोटी झंडियां हैं। उनके लबों पर पीड़ियां जम गई हैं। उनके चेहरे धूप की शिद्दत से तमतमा उठे हैं। इसी तरह खड़े-खड़े वो डेढ़ घंटे से बड़े आदमी का इंतजार कर रहे हैं। जब वो पहले पहल यहां सड़क पर खड़े हुए थे तो हंस-हंस कर बातें कर रहे थे। अब सब चुप हैं। चंद लड़के एक दरख्त की छांव में बैठ गए थे। अब उस्ताद उन्हें कान पकड़कर उठा रहे हैं। शफी की पगड़ी खुल गई थी। उस्ताद उसे घूर कर कह रहा है, ओ शफी, पगड़ी ठीक कर, ठीक कर पगड़ी। प्यारे लाल की शलवार उसके पांव में अटक गई है और आजार बंद जूतियों तक लटक रहा है। तुम्हें कितनी बार समझाया है प्यारे लाल।
मास्टर जी पानी।
अरे अब पानी कहां से लाऊं? ये भी तुमने अपना घर समझ रखा है। दो तीन मिनट और इंतजार करो, बस अभी छुट्टी हुआ चाहती है।
दो मिनट, तीन मिनट या आधा घंटा। मास्टर जी पानी।
मास्टर जी पानी।
मास्टर जी बड़ी प्यास लगी है।
सफ़ा नंबर पैंतीस।
लेकिन उस्ताद अब उस तरफ़ मुतवज्जे ही नहीं होते। वो इधर-उधर दौड़ते फिर रहे हैं। लड़को, होशियार हो जाओ। देखो, झंडियाँ इस तरह हिलाना। अबे तेरी झंडी कहाँ है? कतार से बाहर हो जा, बदमाश कहीं का। सवारी आ रही है, सवारी। मोटरसाइकिलों की फटफट, बैंड का शोर, पतली और छोटी झंडियाँ बेदिली से हिलती हुई, सूखे हुए गलों से पस मुर्दा नारे। बड़ा आदमी सड़क से गुजर गया। लड़कों की जान में जान आ गई है। अब वो उछल उछल कर झंडियाँ तोड़ रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। ख्वांचे वालों की सदाएँ, रेवड़ियाँ गरम गरम चने, हलवा पूरी, नान, कबाब।
चने गर्मा गर्म चने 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 गर्मा गर्म चने।
हलवा पूरी, हलवा पूरी ले लो नान, रेवड़ी ले लो रेवड़ी, रेवड़ी ले लो रेवड़ी।
नान कबाब कबाब।
एक ख्वांचे वाला एक तुर्रे वाले बाबू से झगड़ रहा है। <laughs> मगर आपने मेरा ख्वांचा उलट दिया, मैं आपको नहीं जाने दूँगा। मेरा तीन रुपए का नुकसान हो गया। मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा नुकसान पूरा कर दीजिए तो मैं जाने दूँगा। म्यूनिसिपैलिटी का पानी वाला छकड़ा आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर छिड़काव कर रहा है। छकड़े के आगे जुते हुए दो बैलों की गर्दनों पर जख्म पैदा हो गए हैं। छकड़े वाला सर्दी में ठिठुरता हुआ कोई गीत गाने की कोशिश कर रहा है। बैलों की आँखें देख रही हैं कि अभी सड़क का कितना हिस्सा बाकी है। सड़क के किनारे एक बूढ़ा गदागर मरा पड़ा है। उसके मैले दांत होठों के अंदर धंस गए हैं। उसकी खुली हुई बेनूर आँखें आसमान की तरफ़ तक रही हैं और कह रही हैं, खुदा के लिए मुझ गरीब पर तरस कर जाओ, खुदा के लिए मुझ गरीब पर तरस कर जाओ रे बाबा, तरस कर जाओ। कोई किसी पर तरस नहीं करता। सड़क खामोश और सुनसान है। ये सब कुछ देखती है, सुनती है, मगर टस से मस नहीं होती। इंसान के दिल की तरह बेरहम, बेहिस और वहशी है।
इंतहाई गैज़ गज़ब की हालत में अक्सर मैं सोचता हूँ कि अगर इसे डायनामाइट लगाकर उड़ा दिया जाए तो फिर क्या हो? एक बुलंद धमाके के साथ इसके टुकड़े फिजा में परवाज करते नज़र आएँगे। उस वक्त मुझे कितनी मसर्रत हासिल होगी, इसका कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता। कभी कभी इसकी सतह पर चलते चलते मैं पागल सा हो जाता हूँ। चाहता हूँ कि इसी दम कपड़े फाड़ कर नंगा सड़क पर नाचने लगूं और चिल्ला चिल्ला कर कहूँ, मैं इंसान नहीं हूँ, मैं पागल हूँ, मुझे इंसानों से नफरत है, मुझे पागल खाने की गुलामी बख्श दो, मैं इन सड़कों की आज़ादी नहीं चाहता, मैं इन सड़कों की आज़ादी नहीं चाहता। सड़क खामोश है और सुनसान, बुलंद टहनियों पर गिद्ध बैठे ऊँग रहे हैं। ये दो Farlang Lambi Sadak.
Krishn Chadr. सफ़ा नंबर छत्तीस। मश्क। सवालों के जवाब लिखिए।
सवाल नंबर एक, तांगे वाले को गोरे ने क्यों मारा? सवाल नंबर दो, बड़े आदमी के इस्तकबाल की अफसाना निगार ने क्या झलक दिखाई है? सवाल नंबर तीन, कहानी के उस मंज़र का बयान कीजिए जिसने आपको सबसे ज़्यादा मुतास्सिर किया। सवाल नंबर चार, सड़क के किसी ऐसे मंज़र का बयान कीजिए जो आम तौर पर सड़कों पर देखने को मिलता है, लेकिन इस कहानी में इसका ज़िक्र नहीं है।
इसी के साथ ही ये सबक खत्म हुआ।
अभी आप सुन रहे थे दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो का ये पाठ। वाचन स्वर परवेज गौहर, शमाइला परवेज और डॉक्टर फरहात। ध्वनियांकन शानू मुक्सीम। निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.